देखो गाड़ी में तेल दिखा रहा है, गाड़ी में तेल दिखा रहा है, गाड़ी स्टार्ट भी हो गई है। ये है फ्यूल गेज। गाड़ी में देखो इतना हल्का सा तेल तो दिखा रहा है। गाड़ी चलते चलते अंदर से ऐसा फील हो रहा है कि जैसे हल्की सी मिस मार रही है गाड़ी। जैसे गाड़ी मिस मारती है ना, तो हल्की मिस मार रही है। ये होगा अभी, मुझे तो लगता है कि ये कुछ जैसे ये ऑयल में कुछ क्लॉगिंग सी हो गई हो। गाड़ी सर्विसिंग भी कराई थी थोड़े दिन पहले, तो उसने सारे चेंज किए थे spark plug. Hi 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 hi. But mechanic का कहना है भाई गाड़ी बहुत बढ़िया साफ सफाई करके और बढ़िया से बनाई है, आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो मैंने कहा एक राउंड मार के देखते हैं कि दिक्कत क्या है। तो ये दिक्कत सी आ रही है थोड़ी। हाँ, मन में वहम हो गया है कि यार गाड़ी उठ नहीं रही, जो एकदम से पिकअप सा आता है गाड़ी में वो नहीं आ रहा। सर्विसिंग कराने के बाद सारा का सारा इल्ज़ाम मैं उस पर लगाना चाह रहा हूँ मैकेनिक के ऊपर। गाड़ी तो भैया साफ़ सुथरी दिख रही है, मुझे तो कोई लीकेज वीकेज सच कुछ लग नहीं रहा। अब कोरोना लॉकडाउन हो रखा है, एकदम से मैकेनिक आता भी नहीं है। यही कह रहा है अपने आप चेक कर लो, थोड़ा कुछ होता है तो ठीक है। भाई I think सारा कुछ यहाँ ये क्या पानी पानी सा दिख रहा है, सब कुछ सही है, इसकी तो प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती। भाई मैकेनिक कह रहा है इसको एक बार देख लो, नीचे से गाड़ी कहीं पिचक पिचक तो नहीं गई। ओ तेरी, आया देख रहे हो गाड़ी? हाँ यार ये तो गाड़ी यहाँ से पिचक गई, कुछ लगा है इसमें। हाँ इधर से भी पिचक गई, इधर से इधर। हाँ तेल डाल के देख लेते हैं, पिचकी तो है इसलिए मीटर रीडिंग खराब दिखा रहा है वो। तेल डाल के देख लेते हैं स्मूथनेस। तेल खत्म हो गया उसमें गाड़ी में, खाली can they दो कोई 5 लीटर का।
अच्छा, तो पीछे पड़ा हुआ 5 लीटर दे दो।
हाँ ये तो है, इसमें डलवा लूँगा। ओहो ये प्रॉब्लम भी होनी थी यार, ये बड़ी भयानक प्रॉब्लम हो गई है। पैसे की दिक्कत नहीं है, दिक्कत बताऊं क्या है कि यार मैं अपनी गाड़ी में ना टायर के अलावा कुछ भी चेंज नहीं किया आज तक। मैंने उसमें ये कह लो कि लोगों ने बड़े म्यूज़िक सिस्टम कह लो है ना, लाइट, LED light, पता नहीं क्या क्या ABC XYZ, उन्होंने बड़े ज्ञान दिए मेरे को, लेकिन मैं ना बिल्कुल नई जिप्सी निकलवाई है, टायर के अलावा कुछ भी चेंज नहीं करा। यार 2-3 साल हो गए। अब ये पत्थर भी कहीं ना कहीं वो करते हैं ना, छोटी सी मोटी सी दिमाग में off roading, उससे कहीं ये नीचे से टैंक में पिचक गया होगा, पेट्रोल की टंकी पिचका दी इसमें, तो इसमें जिप्सी क्या करेगी यार। नहीं तो किसी दूसरी की होती तो होंडा वोंडा की तो बड़े अच्छे पैसे ले जाती। पैसे की बात नहीं है। ये आ गया है पेट्रोल पंप, देख लेते हैं यहाँ पे अगर ये 5 लीटर तेल डाल दे तो यूसेज हो जाएगा हमारा। पहुँच ही गए। इसमें डालते भाई
पेट्रोल कितना?
पेट्रोल कितना आएगा इसमें?
5 लीटर तो आ जाएगा।
5 लीटर डाल दो। कभी कभी ऐसा होता है जब मुसीबत आती है ना तो अच्छे से आती है। अब वो कैसे, 4 बार मैंने यूपीआई पेमेंट करा, वो यूपीआई पेमेंट भी एक्सेप्ट नहीं हुआ। फिर अनुपम जी से 410 रुपये मंगवाए, तब जाके ये 5 लीटर की पेमेंट करी और पेट्रोल पंप वाले ने छोड़ा। मुझे ना लगता पानी है थोड़ा सा अंदर इसमें, चलेगा चलेगा चलेगा।
अब चला के देखते हैं, फिर से मीटर रीडिंग चेक करते हैं। हाँ, रीडिंग तो बढ़ रही है भैया। अब पिचका है पीछे से तो दिक्कत तो होगी, पर ये गाड़ी बढ़िया से चला लेते हैं। देखें कुछ स्मूथनेस आई है कि नहीं आई। देखो जहाँ तक है मुझे अभी ना मन में वहम है कि शायद पंप ख़राब ना हो गया हो, क्योंकि एक बार अगर कोई बता देना तो मन में आ ही जाता है। तो अभी तो थोड़ी माइंड में रहेगा ही बाइसनेस सी कि शायद पंप ख़राब ना हो, लेकिन बेटर है, बेटर है, बेटर है। हाँ, थोड़ी स्मूथनेस तो है, बट एक मन में आ जाता है ना कि एक बार अगर आ गया है तो I think इसको थोड़े दिन चला के देखते हैं, नहीं तो फिर मैकेनिक भाई जिंदाबाद। तो स्मूथ चल रही है अभी तो। तो भैया थोड़े दिन चला के देखता हूँ, उसके बाद बताता हूँ कि सही में ये जेन्युइन प्रॉब्लम सिर्फ पिचके रहने से मेरे ख्याल से मीटर ख़राब हो गया होगा, बट मन में अंदर से वहम ज़रूर है अभी भी कि शायद पंप ना ख़राब हो गया हो। भैया एज ऑफ now सही लग रही है, पेट्रोल वेट्रोल सब डलवाया हुआ है, मस्त लग रही है, मस्त चल रही है। बट ये प्रॉब्लम आ जाती है, आप अपनी जिप्सी में, अपनी गाड़ी, किसी भी गाड़ी में देखो, नीचे से अगर टंकी पिचकी है ना तो भैया मैकेनिक के पास जाने से पहले एक बार नीचे झुक के ज़रूर देख लें कि कभी कभी ऐसा होगा कि पेट्रोल होगा लेकिन गाड़ी नहीं चलेगी और आप कहोगे पापे पेट्रोल ख़त्म ही नहीं होता। ये तो भला है कि गाड़ी जो है ना घर के आसपास ही ख़राब हुई है, तो गाड़ी दूसरी ली, खाली बोतल ली, तेल लेके आए, पंप भी नज़दीक ही था और इसमें डाल लिया।
अब अगर सोचो ये कहीं बाहर दूसरी off roading जगह पे होती तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती, ना मैकेनिक मिलता और तेल भी ढूंढना मुश्किल हो जाता। तो मैकेनिक की दो चीज़ें हैं कहनी अभी, और उसने मेरे ख्याल से सही कहा है कि आप कोरोना हो रखा है तो ज़्यादा इधर उधर घूमने की ज़रूरत नहीं है, आराम से गाड़ी चला के देखो। अगर आपकी गाड़ी फिर भी मिसिंग करती है तो आप पेट्रोल जो पंप है उसको ठीक कराने की कोशिश करेंगे, उसको रिप्लेस कर देंगे, और नहीं है तो टैंक तो फिर भी आपको ठीक कराना है, क्योंकि आप हमेशा कंफ्यूजन में रहोगे कि गाड़ी के अंदर तेल कितना है। एक तो सबसे बड़ी बात प्रॉब्लम ही यही है इस गाड़ी में कि इसका जो मीटर है, फ्यूल गेज जो मीटर है इसका, वो पुराने स्टाइल का है, तो गाड़ी ऑन करते हैं तो थोड़ा सा उठता है, फिर नीचे आता है, उठता है, नीचे आता है। तो उसने एक सलाह और दी है कि गाड़ी में ना हमेशा तेल फुल रखो, फुल टैंक रखो हमेशा, जिससे कि आपको वो मन में वहम है ना कि गाड़ी में तेल है नहीं है, ख़त्म हो जाएगी, कहीं खड़ी तो नहीं हो जाएगी, वो नहीं रहेगा। मीटर सही है तो फिर तो ओके ही है, फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो ये काम मैं करके देख रहा हूँ, थोड़े दिन गाड़ी चला के देखता हूँ। बाकी आप लोगों से भी मेरा रिक्वेस्ट है कि गाड़ी डेफिनेटली कोई भी जानबूझ के मारता नहीं है, और कभी आपको ऐसा लगे कि गाड़ी की सुई में ऐसे दिखा रहा है कि तेल है और फिर भी गाड़ी नीचे से आपको एक बार चेक कर लेनी चाहिए कि कहीं जो टैंक है वो नीचे से पिचक ना गया हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। होप कि इसका मीटर सही हो, पंप भी सही हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता मारुति की गाड़ी में इतनी प्रॉब्लम आती है। Thank you.